बोस्बाय की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरट किर्शी विश्वी धाले में चिकित्सकों की लापरवाही से हो रही गाय की मौत श्री हरी गोसेवाध हम ट्रस्ट के अध्यक्ष की शिकायत पर टीम के साथ निरीक्षन करने पहुँचे विधायक खाम्या मिलने पर जम कर लगाई चिकित्सकों को लताड रजिस्टर चेक किये गए तो मिली लापरवाही, गोवंच के जखमों में मिले कीडे उपस्तित रजिस्टर में छे तारीक के बाद लापरवाह डोक्टरों के नहीं मिले साइन दो पहर बारा बजे तक दो चिकित्सकों की थी उपस्तिती मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी के सक्त निर्देश के बाद भी गाय के परति उपचार के लिए चिकित्सक गंभीर नहीं दिखाई दे रहे हैं सरदार वल्लब भाई किर्शी उणिवार्सिटी में चिकित्सकों द्वारा बरती जा रही लापरवाही के कारण आए दिन गाय की मोत हो रही है सोमवार रात को भी एक गाय की मोत हो गई चिकित्सकों की लापरवाही से हो रही है इससे पूर्व भी कई गो माता की मुरत्यू हो गई यहां सबसे लापरवाह चिकित्सक डॉक्टर अजीत सिंग है जो यहां सर्जन है इन्हीं की लापरवाही से ठीक तरह से उपचार नहीं हो पा रहा इस पर अन्या चिकित्सक भी मौके पर पहुँच गए विधायक ने चिकित्सकों को लापरवाही के लिए जम कर लताड लगाई और उपस्तित रजिस्टर चेक करने को कहा यहां पर दो चिकित्सकों के अलावा अन्या चिकित्सकों की उपस्तित छे तारीक के बाद दर्ज नहीं मिली विधायक ने इस लापर वाही पर जम कर हड़काया और मुख्यमंत्रीश शिकायत करने की बात कही इस दोरान आरोपी चिकिचक अजीत कुमार को भाजपाईयों ने कई बार फोन मिलाया लेकिन उसने फोन तक रिसीव नहीं किया बाद में डोक्टर तरुन सरकार का फोन रिसीव किया तो उन्हें बताया गया कि विधायक जी यहां पहुँच गए हैं तब भी चिकिचक अजीत कुमार करीब 45 मिनट देरी से पहुँचा इस पर विधायक सत्य प्रकाश अगरवाल ने उन्हें जम कर लताड़ा श्रीहरीगोसेवाधाम ट्रस्ट के अध्यक्ष नगेंदर गोस्वामी ने कहा कि चिकिचकों के द्वारा बहुत लापर वाही बरती जा रही है ये बरदास्ट करने योग्या नहीं है गोमाता तडब तडब कर मर जाती है जिन चिकिचकों पर उनके उपचार का जिम्मा है वही बहतर उपचार नहीं दे पा रहे इस दोरान स्री हरी गोसेवा धाम ट्रस्ट के अध्यक्ष नगेंदर गोस्वामी, सचिवुमा शर्मा महानगर अध्यक्ष कलपना पांडे, रोहित पमार और ठाकूर जतिन के अलावा भाजपा नेता, पार्शद विक्रांत ढाका, मनिंदर विहान, पंकर चोधरी, अंकु तरिए।